इस तैतालीसवां वार्षिक महोत्सव महाकुंभ के अवसर पर मंचासीन परम पूज्य वर्तमान आचार्य श्री जितेंद्र साहेब जी, डंगराहा कबीर आश्रम से पधारे महंत श्री जय स्वरूप साहेब जी, कहलगांव कबीर आश्रम से पधारे संत श्री अभय साहेब जी, कबीर आश्रम हरिद्वार से पधारे संत श्री रतन स्वरूप साहेब जी और प्रयागराज से पधारे प्रबुद्ध साहेब जी, हमारे क्या नाम है साहब, गुरुमुख साहेब जी और पूर्णिया के क्षेत्रीय विधायक श्री विजय खेमका जी, हमारे बगल में बैठे महेंद्र साहेब जी, केवल स्वरूप साहेब जी, सत्संग समारोह में उपस्थित देवियों, बुद्धिजीवियों, धर्म प्रेमी सज्जनों, बंधुओं, आगमन ही प्रस्थान का कारण होता है और जन्म लेना ही मृत्यु का कारण होता है, बढ़ना ही बुताने का कारण होता है और फरना ही झरने का कारण होता है, दोस्ती ही दुश्मनी का कारण होता है और बढ़ी ही तेरही का कारण होता है। आज हम लोग पूज्य गुरुदेव आचार्य श्री धर्म स्वरूप साहेब के विचारधारा को याद कर रहे हैं। साहेब जी के साथ मैंने बहुत दिन बिताया। कौन ऐसा, कौन ऐसा प्रश्न था जिसका जवाब सदगुरु के पास नहीं था? ये मैंने देखा। जितना शंका मेरे पास था बहुत समय मैंने कहीं अलग बिताया भरम में, लेकिन जब साहेब जी के सानिध्य में हम आए, जहां तहां से लोग हमें कुछ पूछ, पूछते थे, वो सारा शंका लेके मैं साहेब जी के निकट आता था, और एक भी ऐसा शंका नहीं था जिसका समाधान साफ साफ, उसमें कोई लेना देना नहीं, कोई भ्रम नहीं, कोई शंका नहीं। इतना बड़ा विद्वान और ऐसे संत उच्च श्रेणी के मैंने देखा तो एक परम पूज्य अभिलाष साहब थे और दूसरे आचार्य सदगुरु धर्म स्वरूप साहब थे। जो मैंने देखा, ऐसे तो हमारे प्रबुद्ध साहब ने चर्चा किया विशाल साहब का, पूरन साहब का, तो हम तो देखे नहीं उन लोगों को, लेकिन जो अपने नजर के सामने मैंने देखा, और ऐसे सरल, केवल विद्वान नहीं, केवल उच्च कोटि के संत नहीं, बल्कि ऐसे सरल थे। एक जगह तो मैं साहब जी के साथ जा रहा था और एक लड़का रोड पर नंगे था, पूरे शरीर में उसको मिट्टी लगा था, उसको झाड़ के साहब जी गोदी में ले लिए। इतनी सरलता। एक बार जब मैं जहां पूज्य जितेंद्र साहब महंत थे खैरा मठ पर, खैरा मठ पर कार्यक्रम था, हम लोग गए, वहां पानी का बहुत किल्लत था, अलग से पानी लाया जाता था। हम लोगों ने कमंडल में पानी लेकर डोल डाल के लिए चले दो चार आदमी। गर्मी थी बहुत। साहेब जी कहे हम भी उधरे घूमने चलेंगे। साहेब जी भी चल दिए। एक चना के खेत में डोल डाल जाने से पहले साहेब जी कहे यहीं पर एक बिछावन कीजिए, यहीं बैठेंगे हम। एक चना के खेत में मैंने तौलिया बिछाया और उसी तौलिया पर साहेब जी बैठ गए और बैठकर आधा घंटा ज्ञान की बात हम लोगों को चना के खेत में बताए। बंधुओं, जरा विचार किया जाए, अहंकार नाम का चीज, अहंकार किसका नाम है?
जितना विरक्त को उन्होंने मर्यादा दिया, उतना ही गृहस्थ को भी उन्होंने मर्यादा दिया। कभी तिरस्कार नहीं किया उन्होंने गृहस्थ को।
सतगुरुदेव की जय।
वो कहते थे, एक बार मैं पूछा, साहब जी गृहस्थ को इतना ऊंचा क्यों उठाते हैं? कहा कि देने वाला वही है, संत तो लेने वाले। तो देने वाला बड़ा है कि लेने वाला बड़ा है? हमको कहे बताए साहब, वही बड़ा है, वो देने वाला है, और संत तो लेने वाले हो। बंधुओं, साहब कबीर की एक पंक्ति है, आपा तजय हरि भजय। हमारे जैसे तुच्छ व्यक्ति को साहेब जी अपने मुखारबिंद से इस वार्षिक महोत्सव का निमंत्रण देते थे। मैं सोचता था साहेब जी के निकट मैं क्या हूं, एक तिनका के समान मैं नहीं हूं। और जितेंद्र साहब भी हमको निमंत्रण दिया, भी आए बंदगी करने गए तो साहेब जी ऐसे हमको भर पंजा पकड़ लिए, कहा आसन लगा, भोजन हुआ? मैंने कहा सब कुछ हो गया। बंधुओं, कमी हम लोग भी सोच रहे थे, जो अभय साहब ने कहा सही कहा, हम लोग भी सोच रहे थे कि वो पंडाल लगेगा कि नहीं लगेगा। बार बार मैं सागर साहब को फोन करता था, सागर साहब पंडाल लगेगा कि नहीं लगेगा? कहा कि नहीं, बिल्कुल लगेगा पंडाल, आप लोग चिंता मत कीजिए। जरा सा भी कमी कहीं महसूस नहीं हो रहा है। वो सब काम पूरा जितेंद्र साहब किए और आशा है कि इसी तरह कार्यक्रम चलता रहेगा और सारे लोग सहयोग करते रहेंगे। हम लोग भी इनके पीछे पीछे चलने के लिए तैयार हैं। और साहब कबीर की एक पंक्ति है, आपा तजय हरि भजय नक्शिक तजय विकार, सब जीवन से निर्भर रहे साधु मता है सार। आपा तजय, आपा का मतलब होता है अहंकार। अहंकार मेरे जीवन में किस बात की है? परम पूज्य अभिलाष साहब कहा करते थे, बहुत बोलने वाले को भी एक दिन मौन साधना होगा और बहुत जानने वाले को भी एक दिन स्मृति खोना होगा और बहुत धन रखने वाले को भी एक दिन खाली हाथ चलना होगा। अंत में 21 अगस्त के पहले तो दो बार मैंने सदगुरु से मुलाकात करने जीवन ज्योति केंद्र आया। ये अंतिम में 21 अगस्त के जब साहेब पूर्णिया हॉस्पिटल में थे, हम पावन स्वरूप साहब के साथ गए हॉस्पिटल।
दस बार मैंने साहब को बुलाया, साहेब जी मैं रमा शंकर साहब बोल रहा हूं, साहेब जी जरा देखिए, साहेब जी इधर देखिए। एक बार भी साहेब जी मेरे तरफ नहीं देखे। मैं समझ गया, जय स्वरूप था साहब थे वहां, मैं समझ गया अब साहेब जी नहीं रहेंगे। उसी समय साहब के हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने का कागज पत्र बन रहा था। मेरा कार्यक्रम उस दिन कटिहार में था। जय स्वरूप साहब से कहकर मैं चला गया कटिहार और वहां कार्यक्रम करके मैंने कहा सवेर हमको ट्रेन पकड़ाइए। ट्रेन पकड़ा दिया। जब मैं थाना बेहपुर में था तो रतन स्वरूप साहब ने फोन किया, साहब जी कहाँ हैं? हम कि हम थाना बेहपुर में हैं। कहा साहब जी चले गए। तुरंत मानसी में आके हम गाड़ी छोड़ दिए, बैठ गए, चले गए मानसी कबीर आश्रम पर। वहीं एक रात रहे, पुनः हम जीवन ज्योति केंद्र पहुंच गए। बंधुओं, अहंकार कोई आदमी मत रखिए। जाति का अहंकार हो, रूप का अहंकार हो, धन का अहंकार हो, मैं कहता हूं ज्ञान का भी अहंकार मत कीजिए कोई आदमी। साहब जी के पास साहब कबीर ने कहा, मरते मरते जग मुआ, मरना न जाने कोई, ऐसा हो के नाम हुआ जो फिर नहीं मरना हो। क्या धर्म स्वरूप साहब चले गए क्या? क्या अभिलाख साहब चले गए? क्या विशाल साहब चले गए? क्या पूरन साहब चले गए? लाल साहब चले गए? राघव साहब चले गए? विद्वानों ने लिखा, just as sissonne timber last long so virtue is also last long. जैसे सखुआ की आयु लंबी होती है, गाड़ के रखिए, खड़ा करके रखिए, गिरा के रखिए, वो जल्दी जौ भर सड़ेगा नहीं। वैसे ये महापुरुष की आयु इतनी लंबी हुई है कि कभी वो सड़ नहीं सकता, कभी गल नहीं सकता, कभी मिट नहीं सकता है। जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक आचार्य श्री धर्म स्वरूप साहब का नाम रहेगा।